नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे channel homeopathy and health with doctor Anshu में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आज की वीडियो मेरी जो है वो प्रोस्टेट के बारे में है। मेल्स में एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम देखी जाती है जिसमें प्रोस्टेट ग्लैंड उनका बढ़ जाता है और प्रोस्टेट ग्लैंड की वजह से जो यूरिनरी सिम्टम्स हैं वो भी अपीयर हो जाते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि प्रोस्टेट ग्लैंड होता क्या है, कहाँ है और क्यों प्रोस्टेट के बढ़ जाने की वजह से यूरिनरी सिम्टम्स या किडनी इफेक्ट होती है। Prostate beneath the bladder located होता है, ब्लेडर के पिछली तरफ लोकेटेड होता है और जो ट्यूब यूरिन कैरी करती है from the urinary bladder, urinary bladder से जो ट्यूब यूरिन कैरी करती है वो प्रोस्टेट के सेंटर से गुजरती है और जैसे ही प्रोस्टेट एनलार्ज होता है या बढ़ता है तो उसका प्रेशर पेशाब की नली पर पड़ता है और वो सुकड़ जाती है, जिससे कि यूरिन जो है आपको ब्लॉक होने लगता है और ड्रॉप बाय ड्रॉप पास होता है या फिर इचिंग भी होगी, बर्निंग भी होगी और आदमी बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्टेबल हो जाता है। ये बीमारी जिसमें ये सारे लक्षण आते हैं उसे bph यानी कि बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया कहा जाता है या फिर आम भाषा में हम इसे प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्जमेंट भी बोल देते हैं। वैसे तो ये ओल्ड एज में बहुत ज़्यादा कॉमन है। अनकंफर्टेबिलिटी कहीं कई बार कॉज नहीं भी करता है, लेकिन समस्या वहाँ होती है जब इसकी वजह से, इसके बढ़ जाने की वजह से यूरिनरी सिम्टम्स हो अपीयर होने लगते हैं, जैसे फ्लो जो यूरिन का है वो ब्लॉकेज हो जाए या फिर इससे अलग कुछ यूरिनरी ट्रैक्ट या किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम आने लगी। अगर मैं इसके ट्रीटमेंट की बात करूं तो ट्रीटमेंट अगर आप एलोपैथी में जाते हैं तो या तो आपको कुछ मेडिकेशंस देंगे, वो मेडिकेशंस जो कि आपकी ये प्रॉब्लम तो हो सकता है सही कर दें, पर साथ ही साथ उनके साइड इफ़ेक्ट्स इतने होते हैं कि वो आपकी किडनी पर बहुत बुरा असर डालेंगे और उनकी वजह से आपको अदर हेल्थ इश्यूज अपीयर हो जाएंगे। सेकंड ऑप्शन होता है सर्जरी। सर्जरी के बाद अगर कोई ऑर्गन है हमारी बॉडी में और उसको रिमूव कर दिया जाए थ्रू सर्जरी, तो जो उसके फंक्शंस हैं वो कोई और ऑर्गन अडप्ट नहीं कर पाता है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंसेस बॉडी में आ जाते हैं। तो अगर प्रोस्टेट की सर्जरी होती है, एक तो आपकी वो जो डिस्टर्बेंसेस आए हैं उनके अलावा आपकी मेंटली जो आपको शॉक लगता है या जो आप मेंटली डिस्टर्ब होते हैं उसकी हीलिंग में भी बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। अगेन आफ्टर सर्जरी आपको heavy antibiotics and pain killers पर रहना पड़ता है। तो साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और अगर एक सिंपल भाषा में कहा जाए तो सर्जरी या फिर मेडिकेशन के बाद आप एक स्लो पॉइजन धीरे धीरे अपने अंदर लेते जाते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म में आपके लिए लाइफ थ्रेटनिंग भी साबित हो सकता है।
homeopathy में इसका बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है जो कि विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट्स आपके यूरिनरी सिम्टम्स में भी रिलीफ देगा और जो एनलार्जमेंट हुआ है, प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट हुआ है, उसको वो रिवर्स कर देगा। homeopathy medicine से ये एक रिवर्सिबल कंडीशन है जिसको कि हेल्दी कंडीशन में दोबारा से रिवर्स किया जा सकता है। कुछ चीज़ें जिस पर डिपेंड करता है कि ट्रीटमेंट कितना टाइम लेगा वो है साइज़ क्या हो, कितना साइज़ बढ़ गया है आपके प्रोस्टेट का और आपको अदर कोई हेल्थ इश्यूज तो नहीं है, स्पेशली आप डायबिटिक तो नहीं है या फिर आपको कोई हार्ट इशू तो नहीं है। जहाँ तक हम सिम्टम्स की बात करें या लक्षण की बात करें जो कि बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया की वजह से होते हैं, इंक्रीज फ्रीक्वेंसी हो जाएगी यूरिनेशन की, आपको यूरिन के लिए बार बार जाना पड़ेगा, स्पेशली नाइट को, जिसे हम नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस बोलते हैं। वीक यूरिन स्ट्रीम हो जाएगी, जो जब हम यूरिन पास करते हैं जो धार आती है वो वीक पड़ जाएगी या फिर बीच बीच में रुक रुक के आपको यूरिन पास होगा और बहुत डिफिकल्ट यूरिनेशन होगा। इरिटेबिलिटी, you feel you irritability होगी जब आप कंप्लीटली ब्लेडर एम्प्टी नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी वजह से आपको बेचैनी भी होगी। ये सारे लक्षण ऐसे हैं जिनको homeopathic medicine के थ्रू हम लोग कंप्लीटली क्योर कर सकते हैं और जो साइज प्रोस्टेट ग्लैंड का बड़ा है उसको हम रिवर्स कर सकते हैं विदाउट एनी साइड इफेक्ट। कुछ बहुत से कम केसेस में कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो कि देखे जाते हैं, जैसे कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है। अगर लंबे टाइम तक आपका प्रोस्टेट ग्लैंड इनलार्ज्ड है और आप ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं तो यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो सकता है, आपको यूरिन पास करने में प्रॉब्लम आ सकती है और यूरिन में ब्लड भी जा सकता है, जो कि एक बहुत ही रिस्की कॉम्प्लिकेशन हो जाता है। तो मैं ये एडवाइस करना चाहूँगी कि इस स्टेज पर पहुँचने से पहले आप ट्रीटमेंट लें और operation को अवॉइड करके homeopathy अडेप्ट करें और एक हेल्दी तरीके से आप प्रोस्टेट ग्लैंड को हील करें। साइज़ ऐसा नहीं है कि अगर प्रोस्टेट का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा है तो सिम्टम्स ज़्यादा होंगे, ऐसा नहीं है, पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। किसी किसी लोगों में तो साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और तो भी नील सिम्टम्स होते हैं ना के बराबर, और किसी में छोटा होता है साइज़ तो भी सिम्टम्स बहुत ज़्यादा अपियर हो जाते हैं। इसलिए सिम्टम्स से ये पता लगा पाना कि प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्जमेंट कितना है, ज़्यादा है या कम है, ये एक तरीके से इम्पॉसिबल है। अगर आप प्रोस्टेट के पेशेंट हैं, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट आपका हो गया है, तो कुछ ऐसे कंडीशंस हैं जिनमें कि आप हाई रिस्क पे आ जाते हैं और आपको अदर कॉम्प्लिकेशन डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। या तो आपकी एज जो है वो बढ़ रही है, सिक्सटी प्लस आप हो रहे हैं, आपको फैमिली हिस्ट्री है, या लैक ऑफ एक्सरसाइज है, आप डायबिटिक हैं, या फिर आप हार्ट पेशेंट हैं।
ये कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मैंने आपको प्रोस्टेट रिलेटेड बताई। अगर आप bph के पेशेंट हैं या फिर प्रोस्टेट ग्लैंड आपका बढ़ा हुआ है, सर्जरी कराना एकमात्र हल नहीं होता है। Surgery is the last option, और लास्ट ऑप्शन से जाने से पहले अगर आप homeopathy में जाएं तो आपकी हीलिंग प्रोसेस जो है वो बहुत रैपिडली शुरू हो सकती है इस केस में, और ये रिवर्सिबल है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, आप विदाउट एनी सर्जरी और without any allopathic medicine which have lot of side effects आप रिकवर कर सकते हैं। Undoubtedly you must recover from your condition. So please adapt homeopathy and avoid these surgery. Surgery जो होती है एक फिजिकल ट्रॉमा तो देती देती है, इसके अलावा एक मेंटल ट्रॉमा भी पेशेंट को होता है, और कई कई बार तो सर्जरी के बाद आदमी जो है साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। अब बात आती है होम्योपैथिक मेडिकेशन की। तो मैं आज आपको तीन ऐसी मैजिकल होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताने जा रही हूँ। अगर आप इनका कंजम्पशन ले करते हैं, अगर आप इनको लेते हैं तो आपकी एनलार्ज प्रोस्टेट की प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म हो जाएगी, टोटली रिवर्स हो जाएगा, आप हेल्दी कंडीशन में हो जाएंगे। फर्स्ट है mother tincture Symphyla umbellata, Apis mellifica thirty और क्लेमेटिस थर्टी। जो सिमाफिला अम्बेलेटा मदर टिंचर है, इसमें से पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में तीन बार हल्के गर्म पानी में लें आप। एपिस मेल थर्टी में से आप दो दो बूंदें हल्के गर्म पानी में दिन में दो बार, और क्लेमेटिस थर्टी में से दो दो बूंदें हल्के गर्म पानी में दिन में तीन बार लें। आप इस मेडिकेशन को फॉलो करें तो आपको हंड्रेड परसेंट आप अपना हेल्दी प्रोस्टेट ग्लैंड अचीव कर पाएंगे। और अगर आपको किसी और सर्जरी रिलेटेड पैथोलॉजी के बारे में आपको जानना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और मुझे मोटिवेट करें। धन्यवाद।